Hello friends, welcome to my channel shravan lecturer. दोस्तों, जैसा कि मैं आप लोगों को प्रश्नावली 2.2 क्लास 10 मैथ में पढ़ा रहा हूं और आपका प्रश्नावली 2.2 में पहला क्वेश्चन मैंने पढ़ा दिया है और मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं दूसरा क्वेश्चन। तो प्रश्न आपसे क्या पूछता है, निम्न द्विघात बहुपदों का शून्यक ज्ञात कीजिए। आपकी ये एक समीकरण दिया हुआ है और समीकरण का आप लोगों को शून्यक ज्ञात करना है और शून्यकों का जो आपके शून्यक है उसके योगफल तथा गुणनफल के गुणांकों के बीच सत्यता करना है। तो फ्रेंड्स, सत्यता की जांच आप लोगों को करनी है। तो मैंने पहले आप लोगों को दो सूत्र बताया था, शून्यकों का योगफल और शून्य शून्यकों का गुणनफल के दो सूत्र थे। आइए हम इस वीडियो में भी आप लोगों को बता देते हैं। दोस्तों, जो शून्यकों का योगफल होता है, तो फ्रेंड्स शून्यकों का योगफल, अब इधर हम लिख देते हैं सूत्र, शून्यकों का योगफल जो होता है दोस्तों उसका सूत्र क्या होता है, वो होता है माइनस एक्स का गुणांक। आप लोगों को याद भी होगा, माइनस एक्स का गुणांक, ये योग का सूत्र है, शून्यकों का योग, माइनस एक्स का गुणांक एवं अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो दोस्तों ये आपके शून्यकों का योगफल का सूत्र है, याद कर लीजिए। आइए हम शून्यकों का गुणनफल जो है उसका सूत्र क्या होता है, वो होता है जो आपका अचर पद होता है, अचर पद, अचर पद अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। तो आप दोनों सूत्र लिख लीजिए, याद कर लीजिए। तो ये दोनों सूत्र हैं, ये है गुणनफल के और ये सूत्र आपका योगफल का है, ठीक है। अब ये सूत्र आप लोगों को समझना है तो आइए हम समझा देते हैं, मैंने ऑलरेडी समझा भी दिया है। दोस्तों ये सूत्र जैसे आपके यहाँ यस है तो आपको यस की तरह अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे यहाँ एक्स है तो यहाँ यस का गुणांक तथा यस स्क्वायर का गुणांक, लेकिन आपका मूल रूप से सूत्र ये है माइनस एक्स का गुणांक अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। तो यहाँ जो एक्स का गुणांक है यहाँ आपको यस का गुणांक, तो यहाँ फोर है एवं एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ कितना है दोस्तों, फोर है। यहाँ यस स्क्वायर का गुणांक रहेगा और यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, तो यहाँ फोर है। और दूसरा समझ लीजिए अचर पद जो आपका ये वन है, अचर पद क्या है वन, और यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक जो है फोर है, लेकिन यहाँ यस स्क्वायर का सूत्र लगेगा। तो आइए हम देखते हैं।
आप लोगों को पहले इसका गुणनखंड ज्ञात करना है, दो शून्य ज्ञात करने हैं। आइए हम शून्य को ज्ञात कर लेते हैं दोस्तों। तो शून्य ज्ञात करते हैं, इसमें शून्य हम कैसे ज्ञात करेंगे कि इसका हम गुणनखंड करेंगे और गुणनखंड करना है आपको जोड़ना है, जोड़ने पर भी फोर आए और गुणा करने पर भी फोर आए। तो दोस्तों आइए हम देखते हैं, जैसे मैंने ले लिया four S square minus two plus two मैं ले लूँ तो अगर हम इसे जोड़ूं तो भी फोर आएगा और गुणा करूं तब भी फोर आएगा। और यस को आपको इधर लिख देना है, वन आपको ऐसे लिख देना है, ठीक है। और आप लोगों को आगे बराबर लगाते जाना है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ फोर यस स्क्वायर और ये आपका टू और यस, टू यस हो जाएगा, गुणा होगा, और ये आपका प्लस है और माइनस, तो plus minus minus two S हो जाएगा और प्लस वन। अब आप लोगों को इसमें कॉमन लेना है। अब कॉमन क्या लेना है, तो इसमें लेना है आप लोगों को टू एस। देखिए यहाँ हम टू एस कॉमन ले लें तो यहाँ हमारा बचेगा दो में, जब दो से भाग होगा तो दो बचेगा और एक एस चला गया एंड एक एस बच गया और यहाँ आपका बचा वन, ठीक है। और प्लस आप लोगों को यहाँ जो कॉमन लेना है, देखिए जो अंदर ब्रैकेट के अंदर होते हैं उसके बराबर इसको भी लिखना है। तो आइए हम यहाँ वन कॉमन लेंगे तब ये इसके बराबर होगा टू एस, और यहाँ प्लस है और, और यहाँ माइनस है दोस्तों, ये देखिए माइनस है और माइनस और प्लस जब होगा तो माइनस ही हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपका हो गया। अब हम इसे देखिए जो आपका ये है इसे और इसे एक ब्रैकेट में कर लेंगे तो आपका टू एस माइनस वन और ये भी आपका टू एस माइनस वन है, तो ये भी आपका टू एस माइनस वन हो गया। ये आपका हो गया गुणनखंड। और गुणनखंड का अगर हमें शून्यक ज्ञात करना है तो शून्यक आप ज्ञात कर सकते हैं। देखिए हम टू एस जो है टू एस माइनस वन बराबर शून्य लिख देंगे और इस ये भी इसके बराबर है शून्य, इन दोनों के बराबर ही आएंगे, जो ज-, जितना इनका रहेगा उतना ही इसका भी रहेगा। तो आइए आगे देखते हैं। आगे आप लोगों को क्या करना है कि वन को हम इधर पक्षांतर कर लेते हैं। जैसे आपका टू एस है, टू एस बराबर वन, क्योंकि ये माइनस में है इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, ये भी टू एस बराबर वन माइनस में है इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा। यस बराबर आपका हो जाएगा वन अपान टू और यहाँ भी आपका यस बराबर वन अपान टू। तो इनके जो दो शून्य प्राप्त हुए हमें दोस्तों वो आपका वन अपान टू है। आपके जो शून्यक हैं वो है वन अपान टू। तो दोस्तों आप नीचे लिख दीजिए जो आपके शून्य प्राप्त हुए। तो आइए हम लिख देते हैं, जो आपका समीकरण है वो है four S square minus four S plus one, ठीक है। इसका शून्य कितना है, का शून्यक इसका जो शून्यक है वो है वन अपान टू और दूसरा भी वन अपान टू है। अब हमें इनके गुणांकों के बीच सत्यता की जांच करनी है, तो आइए हम जांच करते हैं। आप लोगों को मैंने दो सूत्र बताया है, शून्यकों का योगफल तथा शून्यकों का गुणनफल। आइए देख लेते हैं। ये आपका शून्यकों का योगफल का फार्मूला है माइनस एक्स का गुणांक, और यहाँ आपको लिखना है माइनस यस का गुणांक। आइए हम देखते हैं फार्मूला। जो आपका शून्यक है, शून्यकों का योगफल, तो आपका जो शून्यकों का योगफल का फार्मूला है वो यहाँ आप लोगों को अप्लाई करना है यस के रूप में, ठीक है। तो यस आपका जो समीकरण है वो यस के रूप में है, तो यहाँ आप लोगों को लिखना है माइनस यस का गुणांक, माइनस यस का गुणांक एंड आपको नीचे लिखना है यस स्क्वायर का गुणांक। तो ये आपका सूत्र है दोस्तों शून्यकों के योगफल का। अब शून्यकों का योगफल का सूत्र तो ये है। अब हम इसमें देखेंगे जो आपके शून्यक हैं, शून्यक का आप लोगों को योग करना है। तो आप समीकरण देख सकते हैं, समीकरण आपका है फोर एस स्क्वायर, ये यही समीकरण है, four S square minus four S plus one. तो इसके शून्यक का हम योग कर लेते हैं, तो शून्यक है वन अपान टू एवं प्लस वन अपान टू, ये आप देख सकते हैं। ये वन अपान टू और वन अपान टू जब जुड़ेगा और इसको आप लोगों को ऐसे उतार देना है, माइनस यस का गुणांक माइनस यस का गुणांक अपान यस स्क्वायर का गुणांक, इसे आप लोगों को ऐसे लिख देना है। अगर हम इसे हल करें तो हर आपका दो दो तो दो हो जाएगा और ऊपर वन वन टू, टू से टू कट जाएगा, वन आएगा। वैसे भी आप आधा आधा जब जोड़ेंगे तो वन ही आएगा। तो आइए हम लिख देते हैं जो वन है वो बराबर है, इसे हम वन अपान वन लिख सकते हैं, ठीक है, वन अपान वन लिख सकते हैं। इसे आप लिख दीजिए यस का गुणांक एवं यस स्क्वायर का गुणांक अपान यस स्क्वायर का गुणांक। आइए हम क्वेश्चन में देखते हैं क्या मिल रहा है। तो क्वेश्चन तो यही है, four S square minus four S plus one. अगर हम इस समीकरण में फोर से फोर से भाग दे दें तो आपका ये प्राप्त हो जाएगा, फोर से फोर कट जाएगा, वन इसका शून्य वो गुणांक हो जाएगा और इसका भी वन गुणांक हो जाएगा। इधर आइए हम समझा देते हैं पार्ट टाइम। इधर देखिए, जैसे आपका क्वेश्चन है four S square minus four S plus one, अगर हम इसमें फोर से भाग दे दें तो फोर से हम भाग देंगे जब four s square upon four minus four s upon four plus one upon four, ये फोर से फोर कट गया, फोर से फोर, तो आपका s square minus s plus one upon four. तो आपका इसमें देखिए यस माइनस यस का गुणांक कितना है, तो यहाँ माइनस यस का गुणांक माइनस वन है। अगर हम इस माइनस को इधर भी ला सकते हैं तो आइए हम लिख देते हैं इधर, इसे आप इधर कर दीजिए, इधर से हटा दीजिए। तो आपका देखिए माइनस यस का गुणांक आपका माइनस वन है, जबकि यस स्क्वायर का गुणांक प्लस वन है। तो ये है आपकी शून्यकों का योगफल की सत्यता। आइए हम शून्यकों के गुणनफल की सत्यता करते हैं, चाहे आप इस समीकरण को लेकर चलिए चाहे उस समीकरण को लेकर चलिए। अब आपका शून्यकों का जो गुणनफल है, आइए हम देखते हैं शून्यकों का गुणनफल। तो शून्यकों का गुणनफल का फार्मूला क्या मैंने बताया था, अचर पद, जो आपके अचर पद होते हैं, अचर पद अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक। दोस्तों फार्मूला जरूर लिख लें, याद कर लें, सो डेट आप अच्छी तरह से क्वेश्चन को लगा सकें। तो ये आपका क्या है फार्मूला। अब फार्मूला ये आपका हो गया। अब आपके जो शून्यक हैं, शून्यक शून्यक आपके थे आधा, यानी कि one upon two into one upon two, यहाँ आपको गुणनफल यानी कि गुणा करना है और आपको इसे ऐसे ही उतार देना है। तो अचर पद, अचर पद अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो इसे आप लोगों को ऐसे ही लिख देना। अब देखिए यहाँ हम गुणा करते हैं, देखिए यहाँ आप देखिए वन और टू, जब हम दो का दो से गुणा करेंगे तो फोर आएगा। तो अचर पद अपान एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो दोस्तों आप देख सकते हैं दोनों समीकरण से मिला सकते हैं, दोनों का मिलेगा। देखिए यहाँ आपका जो अचर पद है वो वन अपान फोर है, यहाँ भी अचर पद वन अपान फोर है और एक्स स्क्वायर का गुणांक वन है और हम नीचे वन लिख सकते हैं। ठीक है, आइए हम उस समीकरण से देखते हैं। ये आपका समीकरण देख सकते हैं, अचर पद आपका कितना है दोस्तों, वन है। देखिए यहाँ अगर हम वन को ना लिखें तो आपका अचर पद वन है जबकि एक्स स्क्वायर का गुणांक फोर है। आइए इस समीकरण से देखते हैं, ये यस स्क्वायर का गुणांक कितना है, फोर है और अचर पद वन है।
ठीक है, और यहाँ आप लोगों को लिखना है यस स्क्वायर। आप लोग यस स्क्वायर कर दीजिए क्योंकि दोस्तों आपका प्रश्न यस से है। तो दोस्तों मेरी आशा है कि दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा और पहला क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है, जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और दोस्तों ये मैं मेरा दूसरा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 2.2 का। अब मैं आप लोगों को तीसरा क्वेश्चन अगले वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं जो जो नया नया वीडियो भेजूं आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों आप इसे नोट्स भी कर सकते हैं। देखिए समीकरण है, समीकरण में दो फार्मूले लगेंगे और ये समीकरण आप लोग इसे ऐसे कर सकते हैं गुणनखंड। और ये है शून्यकों का योगफल और ये है सत्यता की जांच और यहाँ शून्यकों का गुणनफल। तो दोस्तों मेरी आशा है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। तो ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। Thank you.